नमस्कार दोस्तों, आज की इस video में हम indian army की बुलेट प्रूफ जैकेट्स के बारे में बात करने वाले हैं। आप सबको पता होगा indian army में अभी बुलेट प्रूफ जैकेट्स की काफ़ी कमी है और जो जैकेट्स अभी indian army के द्वारा इस्तेमाल किया जाता है उनमें ज़्यादातर पुराने मॉडल की हैं और ये मुश्किल से फाइव पॉइंट फाइव के राउंड को भी रोक नहीं पाएंगे। लेकिन पिछले कुछ सालों में indian army को मॉडर्न बुलेट प्रूफ जैकेट से इक्विप किया जा रहा है। इसी बीच काफ़ी सारे made in India bullet proof jacket भी सामने आए थे जो कि ए के फोर्टी सेवन की स्टील कोर बुलेट को भी रोक सकते हैं। आज हम उन्हीं में से एक जैकेट के बारे में बात करने वाले हैं। साथ ही पहले के ज़माने के बुलेट प्रूफ जैकेट्स और अभी के ज़माने के जैकेट्स में क्या डिफरेंस होता है उस पर भी थोड़ा नज़र डालने वाले हैं। और अभी भारत और china के बीच जिस तरीके का तनाव चल रहा है, ऐसे में हमारे सभी फ्रंटलाइन ट्रूप्स को बुलेट प्रूफ जैकेट से इक्विप करने की सख्त ज़रूरत है। तो क्या हमारे Indian made bullet proof jackets यहाँ पर पीपल लिबरेशन army के द्वारा फायर किए गए गोलियों को रोक पाएंगे, उस पर भी बात करने वाले हैं। तो चलिए देर ना करते हुए आज की video शुरू करते हैं। तो अभी हम भारत में बनाए गए अब तक के सबसे successful bullet proof jacket Bhabha Kavach के बारे में बात करने वाले हैं। जैसे कि इसका नाम है, इसको bhabha atomic research centre की तरफ से डेवलप किया गया है और अभी इसको हमारी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड और मिधानी यानी कि मिश्र धातु निगम लिमिटेड की तरफ से मैन्युफैक्चर किया जाता है। और पिछले हफ्ते ही मिश्र धातु निगम लिमिटेड की तरफ से bhabha kavach की मास प्रोडक्शन करके इसको indian army को सप्लाई करने का ऑफर दिया गया था। इसको सबसे पहले पिछले साल दिल्ली में हो रहे पुलिस एक्सपो के दौरान डिस्प्ले किया गया था और यह भी भारत में बनने वाले सबसे हल्के बुलेट प्रूफ जैकेट में से एक है, क्योंकि इसका वजन बस नाइन पॉइंट फाइव के जी है, जो कि हमारी होम मिनिस्ट्री की तरफ से इशू किए गए रिक्वायरमेंट से लगभग पाँच सौ ग्राम कम है। ये जैकेट इंसास ए के फोर्टी सेवन और यहाँ तक कि एस एल आर की स्टील कोर बुलेट को भी रोक सकता है। और इसमें चार आर्मर प्लेट मौजूद होते हैं जो कि बॉडी को चारों तरफ से प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है, यानी कि सामने से, पीछे से और दोनों साइड में भी आर्मर प्लेट मौजूद होते हैं जो कि पूरा का पूरा तीन सौ साठ डिग्री का प्रोटेक्शन देते हैं। इसमें जो आर्मर प्लेट का इस्तेमाल किया जाता है उनके ऊपर bhabha atomic research centre की तरफ से स्पेशल कार्बन नैनो मटेरियल का स्प्रे किया जाता है जो कि मकड़ी की जाल की तरह काम करते हैं और जब तक बुलेट इसको पार करके आर्मर प्लेट को हिट करता है तब तक ये उसकी एनर्जी को काफ़ी हद तक अब्जॉर्ब कर लेते हैं, जिसमें बुलेट की स्पीड काफ़ी हद तक रिड्यूस हो जाती है, जिस वजह से वो आर्मर प्लेट को जितना डैमेज दे सकता था उतना डैमेज नहीं दे पाता है। इसमें कार्बन नैनो मटेरियल को स्प्रे करने से पहले आर्मर प्लेट के ऊपर हाई डेंसिटी की पॉलीथिलीन को भी चिपकाया जाता है और इसको हाई टेम्परेचर में आर्मर प्लेट के ऊपर लेयर बाय लेयर प्लेस किया जाता है और एक थिक लेयर को वहाँ पे फॉर्म किया जाता है। और ये लेयर बुलेट को रोकने के लिए काफ़ी मदद करता है क्योंकि ये लगभग बुलेट की सभी एनर्जी को सोख लेती है। बिजनेस स्टैंडर्ड में एक रिपोर्ट के मुताबिक पूरे दुनिया भर में जितने भी बुलेट प्रूफ जैकेट बनाए जाते हैं ये यू एस के नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ जस्टिस यानी कि N I J level three standard के नहीं होते हैं और ये सबके सब लगभग लेवल टू कैटेगरी में आते हैं क्योंकि आमतौर पर ये काफ़ी हैवी होते हैं और ये सिर्फ हैंडगन या फिर नाइन एम एम की कार्बाइन या फिर उससे भी कम कैलिबर के राउंड को रोक सकते हैं।
हैवी होने से इन जैकेट्स को पहनने वाले सोल्जर्स की मोबिलिटी के ऊपर इसका असर पड़ता है। अब बुलेट प्रूफ जैकेट्स की कैटेगरी के बारे में बात करें तो ये दो तरीके के होते हैं। एक सॉफ्ट कैटेगरी में आता है जिसको सॉफ्ट आर्मर कहा जाता है और दूसरा हार्ड आर्मर कैटेगरी में आता है। सॉफ्ट आर्मर्स की बात करें तो इसको आमतौर पर वी I P लोगों को सिक्योरिटी देने वाले बॉडीगार्ड्स की तरफ से इस्तेमाल किया जाता है और इसे स्मॉल कैलिबर के राउंड से ही प्रोटेक्शन दे सकते हैं, जैसे कि हैंडगन हो गया या नाइन एम एम की कार्बाइन हो गया या फिर ट्वेंटी टू लॉन्ग राइफल हो गया। लेकिन हार्ड आर्मर्स की बात करें तो इनको army या फिर सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से इस्तेमाल किया जाता है और इनको असॉल्ट राइफल की गोलियों को रोकने के लिए डिजाइन किया जाता है। हमारे जितने भी सिक्योरिटी फोर्सेस है उनको आमतौर पर कश्मीर में सुअरों के साथ एंगेज होना पड़ता है और कभी कभार माओवादियों के साथ एंगेज होना पड़ता है। ऐसे में इनको सबसे ज़्यादा खतरा ए के फोर्टी सेवन की राउंड से होता है, जो कि आमतौर पर आतंकवादी या सुअर लोग इस्तेमाल करते हैं। अभी इसी वजह से bhabha kavach का डिमांड बढ़ने लगा है और साल की शुरुआत में ही लगभग पचपन bhabha kavach को भी सी I S F को टेस्टिंग करने के लिए दिया गया था। अभी पंजाब, छत्तीसगढ़, कर्नाटक और गुजरात के पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से भी इसके लिए ऑर्डर प्लेस किया जा रहा है। अब लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में china के साथ बढ़ रही तनाव के बीच ये हमारे जवानों को भी काफ़ी हद तक प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर सकता है, क्योंकि china का जो मेन सर्विस राइफल है वो Q B Z ninety five है और इसमें या तो five point five six into forty five या फिर five point eight into forty two M M के राउंड का इस्तेमाल किया जाता है। इसको आप एक तरीके से इंटरमीडिएट राउंड कह सकते हैं जो कि सेवन पॉइंट सिक्स टू और फाइव पॉइंट फाइव सिक्स के बीच में आता है। इसका पावर फाइव पॉइंट फाइव सिक्स से ज़्यादा होता है, लेकिन सेवन पॉइंट सिक्स टू जितना ये डैमेज नहीं दे सकता है, पर इसका वेलोसिटी यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा हो सकता है और china ज़्यादातर इसमें स्टील कोर बुलेट का ही इस्तेमाल करता है। तो bhabha kavach की बात करें तो ये seven point six two into fifty one M M के राउंड को रोक सकता है, मतलब ये इसको भी आसानी से रोक सकता है। अब देखने वाली बात यह कि क्या गवर्नमेंट की तरफ से bhabha kavach को हमारे फ्रंटलाइन ट्रूप्स के लिए ऑर्डर किया जाता है या नहीं किया जाता है, क्योंकि indian army की जो पुराने जैकेट्स हैं वो इनको रोक नहीं पाएंगे। और मेरे पर्सनल ओपिनियन के मुताबिक हमारे जितने भी फ्रंटलाइन ट्रूप्स हैं उन सभी को seven point six two into fifty one M M के राउंड्स को रोकने लायक बुलेट प्रूफ जैकेट से इक्विप करना चाहिए। और अभी अगर bhabha kavach को मास प्रोड्यूस करके वक्त के अंदर ही डिलीवर किया जा सकता है तो ये एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होने वाला है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।